नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus academy के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है सुमित और आज हम पढ़ेंगे जो हमारा सल्तनत पीरियड है, दिल्ली सल्तनत काल, उसका अंतिम ये वीडियो है जिसमें हम उसका आर्किटेक्चर और लिटरेचर के बारे में देखेंगे कि दिल्ली सल्तनत काल में जो स्थापत्य कला है और साहित्य है उसका क्या डेवलपमेंट रहा, कौन कौन सी साहित्य की कृतियाँ लिखी गई और कौन सी महान जो बिल्डिंगें हैं, जो स्पेशल स्थापत्य कला के जो फेमस मकबरे, टॉम्स और जो भी जैसे qutub minar जैसे जो बड़ी बड़ी मंजिलें हैं वो बनी, वो कौन कौन सी हैं, उनके बारे में हमें डिस्कस करना है। तो ये medieval history का हमारा पार्ट 11 है। तो अगर आपने एक से दस तक के पार्ट नहीं देखे हैं तो पहले आप दिल्ली सल्तनत को और उससे पहले के जो इतिहास को पहले समझिए, कैसे इस्लामिक रूल भारत में स्थापित हुआ, और इसके बाद हम मुगल सल्तनत पढ़ेंगे। तो ये हमारा आखिरी वीडियो है दिल्ली सल्तनत का। तो चलिए शुरू करते हैं कौन कौन सी जो चीज़ें हैं। सबसे पहले देखेंगे कि जो हमारा आर्किटेक्चर है उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए UPSC, SSC, railway and various state PSC exams के लिए हेल्पफुल होगा। और अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो Success Plus academy को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सबसे पहले देखेंगे हम गुलाम जो वंश था, स्लेव डायनेस्टी, जिसको मामलुक डायनेस्टी के नाम से भी हम जानते हैं, उसका सबसे पहला रूलर होता है कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। वो उसको छोड़ के जाता है, आपको पता है मोहम्मद गोरी भारत में 1206 से उसका रूल स्टार्ट होता है और 1290 तक ये स्लेव डायनेस्टी चलती है। चौरासी साल का इनका रूल था। उसमें सबसे पहले बनती है qutub minar. ये भारत की नहीं दुनिया की सबसे टॉलेस्ट जो ब्रिक से बनी हुई मीनार है और ये इसकी हाइट लगभग बहत्तर पॉइंट पाँच मीटर ऊंची है, ठीक है। तीन मंजिला इमारत है ये, आपको दिख रहा है। तो इसका जो निर्माण है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था। हालांकि इसका निर्माण वो पूरा नहीं करवा पाया, उससे पहले इसकी मृत्यु हो जाती है 1210 में, और उसके बाद उसका जो पुत्र है इल्तुतमिश, वो उसका निर्माण पूरा करवाता है। दो बाकी के जो फ्लोर हैं उनका निर्माण इल्तुतमिश करवाता है, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि इसके बाद कुछ समय बाद जब तुगलक वंश चल रहा होता है तो इसके ऊपर एक बार बिजली गिर जाती है, जो आप पता है आप बिजली गिर जाने की वजह से इसमें कुछ क्रैक आ जाते हैं और कुछ इसमें टूट फूट हो जाती है। तो उसको रीबिल्ड कौन कराता है, रिकंस्ट्रक्ट कौन करवाता है, वो करवाता है फिरोज शाह तुगलक। तो तीन लोगों का कंट्रीब्यूशन है इसके निर्माण में, आपको ध्यान रखना है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण शुरू करवाया और इसका पहला फ्लोर जो है, पहली जो मंजिल है उसको बनवाया। उसके बाद इसका निर्माण कंप्लीट करवाया, वो करवाया इल्तुतमिश ने। उसके बाद तुगलक वंश के समय जब इस पे लाइट बिजली गिर जाती है तो इसका निर्माण जो है रिकंस्ट्रक्शन वो कौन करवाता है, फिरोज शाह तुगलक, ठीक। अब बात आती है कि इसका जो नाम है वो qutub minar कैसे है। क्या कुतुबुद्दीन ऐबक जिसने इसको बनवाया उसी के नाम पे इसका नाम qutub minar है? नहीं, ऐसा नहीं है। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नाम का एक सूफी संत था जिसको कुतुबुद्दीन ऐबक बहुत ज्यादा फॉलो करता था, उनके नाम पे ये qutub minar नाम पड़ा। हालांकि दोनों का शुरू में कुतुब नाम है, कुतुबुद्दीन ऐबक का भी और कुतुबुद्दीन जो qutub minar के जिनके ऊपर नाम है मुख्तियार काकी का भी qutub minar से ही नाम है, ठीक है। लेकिन ये पूछा जाता है कई बार, तो qutub minar किसने बनवाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसके नाम पे बनवाई? तो वो सूफी संत है, ठीक। उसके बाद है इसमें क्या है, इसका जो डायमेंशंस है उसको देखें तो बहत्तर पॉइंट पांच मीटर ऊंची है। उसके अलावा तीन सौ उन्यासी, थ्री सेवेंटी नाइन स्टेयर्स हैं इसके अंदर टावर में ऊपर चढ़ने के लिए, जो इसको टॉप तक पहुंचाते हैं। उसके अलावा जो इसका डायमीटर है नीचे ग्राउंड का, वो चौदह पॉइंट तीन दो मीटर का डायमीटर है इसका, ठीक है। उसके अलावा ऊपर ही ऊपर हिस्सा वाला जाते हैं, बेस का तो चौदह पॉइंट दो है और ऊपर ये जाके पतली हो जाती है और दो पॉइंट सात पाँच मीटर का इसका टॉप बचता है। ये है, और ये कहाँ पे है? दिल्ली में है ऑब्वियसली, ये आपको पता है। तो ये है qutub minar, जो बहुत बार इसके रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। उसके बाद आता है कुवैत उल इस्लाम मस्जिद। ये जो है कुवैत उल इस्लाम मस्जिद, ये बनवाई थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने और कुएला राय पिथौरा शहर में बनाई। आपको पता है दिल्ली के मैं पहले भी बता चुका हूँ कि टोटल आठ शहर हैं, उनमें सबसे पहला राय पिथौरा ही था और जिसको बनवाया था पृथ्वीराज चौहान ने, ठीक है। तो इस तरीके से शहर हैं, फिरोजाबाद है, तुगलकाबाद है और क्या बोलते हैं नई दिल्ली है जो सबसे लास्ट में बना, जिसको जॉर्ज फिफ्थ ने बनवाया था। तो उसमें सबसे पहला जो शहर है राय पिथौरा ये था। और ये एक हिंदू सिटाडेल था, उसका रिकंस्ट्रक्ट करके उसको तोड़ के ये बनाया गया था। तो हिंदू जो टेम्पल था उसको तोड़ के इसको मस्जिद बनाया गया, कुवैत उल इस्लाम ये इसका नाम है, ठीक है। तो ये सबसे पुरानी मस्जिदों में से एक है जो भारत में कंस्ट्रक्ट करवाई गई किसी भी इस्लामिक रूलर्स के द्वारा। उसके बाद है Adhai din ka jhopda. Adhai din ka jhopda कहाँ पे है? ये है अजमेर में। आपने देखा हो अगर तो ये जो मज जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है उसके पास में ही है ये Adhai din ka jhopda. और इसको Adhai din ka jhopda क्यों कहते हैं? क्योंकि इसको ढाई दिन में कंप्लीट कर दिया गया। ऐसा नहीं है देखो कि इसको ढाई दिन में इतने बड़े स्ट्रक्चर को किस तरीके से कंप्लीट किया गया, जबकि इसका जो साइज है वो कुवैत उल इस्लाम मस्जिद से भी दो गुना है लगभग। तो कैसे किया गया? एक्चुअल में यहाँ पे भी एक पहले एक मंदिर हुआ करता था, हिंदू मंदिर हुआ करता था, उसको तोड़ फोड़ करके इसको री असेंबल करके रिकंस्ट्रक्ट किया गया एक तरीके से, और वो जो प्रोसीजर था उसमें ढाई दिन लगे और इसको बना दिया गया। बारह सौ एडी में ही इसको बना दिया गया था, क्योंकि आपको पता है ग्यारह सौ बानवे में हार गया था पृथ्वीराज चौहान तराइन की दूसरी लड़ाई में। उस लड़ाई में हारने के बाद गवर्नर था कुतुबुद्दीन ऐबक बारह सौ छह तक। बारह सौ छह तक ये किसका गवर्नर था? ये था मोहम्मद गोरी का गवर्नर। फिर मोहम्मद गोरी की डेथ के बाद बारह सौ छह में ये खुद को यहाँ का रूलर घोषित करता है, ठीक है। तो ये चीज होती है, ये बनवाए इसने। उसके बाद है टॉम ऑफ नासिर उल दिन मोहम्मद। ये नासिर उल दिन मोहम्मद कौन है? ये था इल्तुतमिश का बड़ा बेटा, और इसकी मृत्यु पहले ही यंग एज में ही हो जाती है बारह सौ इकतीस से पहले ही। और इस ये आपको पता है जो इल्तुतमिश है इसके बाद जो इसका बेटा नहीं होता है, इसीलिए रजिया सुल्तान बनती है। एक पहली जो महिला है वो रूलर बनती है, पहली और अंतिम महिला रूलर बनती है दिल्ली सल्तनत पे।
तो अपने बेटे की याद में ये एक टॉम बनवाता है, इसका नाम होता है नासिरुद्दीन का मकबरा, और ये 1231 में बनवाया गया इल्तुतमिश के द्वारा। और ये पहला एग्जाम्पल था जो टॉम बनाने का, जो इनका मकबरा बनाने की जो पद्धति थी जो सुल्तान सल्तनत पीरियड के लोगों की, उसका ये पहला उदाहरण था, ठीक है। तो ये दिल्ली में बना हुआ पहला मकबरा था जो सुल्तानों, किसी भी सुल्तान ने बनवाया है, ठीक है। नासिर उल दीन मोहम्मद का मकबरा याद रखना है, इसको सुल्तान घारी भी बोलते हैं, ठीक। उसके बाद आती है बात हमारी खिलजी डायनेस्टी पे। स्लेव डायनेस्टी के जो भी इंपॉर्टेंट आर्किटेक्चर है वो हमने देखा। अब आती है सबसे पहले खिलजी डायनेस्टी में alai darwaja. अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, और कब करवाया? जब गुजरात जीत के आता है वो 1316 में गुजरात को जीत लेता है पूरी तरीके से, तो उसकी विक्ट्री की खुशी में बहुत सारा सोना जीत के लेके आता है, बहुत सारा, आपको पता है ये भी सोमनाथ के मंदिर को वहां से लूट के लेके आता है। तो उसकी विजय की खुशी में, गुजरात विजय की खुशी में ये alai darwaja बनाता है, और इसके चारों तरफ चार दरवाजे हैं, और ये इंडिया का सबसे बड़ा दरवाजा है, ठीक है। और ये बनाया गया 1311 में, ठीक। तो ये पहला था खिलजी डायनेस्टी का बड़ा। उसके बाद है जमात खाना मस्जिद। जो जमायत खाना जो मस्जिद है वो इंडिया में अभी जितनी भी मस्जिदों में वर्शिप की जाती है मुस्लिम्स के द्वारा, उनमें सबसे ओल्डेस्ट है, ठीक है। सबसे बड़ी मस्जिद है वो जामा मस्जिद है, वो हम मुगल काल में बनेगी और हम बात, बात करेंगे किसने बनवाई। लेकिन सबसे पुरानी जो मस्जिद है जिसमें अभी भी पूजा होती है वो जमायत खाना मस्जिद है, ठीक है। और ये बनाई थी, ये बनी है कहाँ पे, इसका जो लोकेशन है वो निजामुद्दीन औलिया के कॉम्प्लेक्स में है, और यहाँ पे ये बनाई गई है। और ये खिलजी डायनेस्टी के समय ही बनी है, अलाउद्दीन खिलजी ने ही इसको बनवाया था। खिजर खान ने, सॉरी, जो इसका बेटा है अलाउद्दीन खिलजी का जो बेटा है खिजर खां, उसने बनवाई थी। 1315 से और 1325 के बीच में इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ था। उसके बाद आती है तुगलक डायनेस्टी। खिलजी डायनेस्टी खत्म होती है, तुगलक डायनेस्टी आती है, और सबसे ज्यादा समय तक शासन करने वाली ये तुगलक डायनेस्टी जो है, चौरानवे सालों तक इन्होंने शासन किया था, आपको पता है। और उसके बाद आ जाता है हमारा सैयद वंश, और सबसे ज्यादा एरिया पे भी इन्होंने इसी डायनेस्टी ने रूल किया था। तो इनका जो पहली चीज है तुगलक डायनेस्टी की वो क्या है, गयासुद्दीन मोहम्मद है, उनके तो, उनका मकबरा। गयासुद्दीन तुगलक जो है वो इस वंश के क्या है, संस्थापक हैं, और उनका जो पहला मकबरा है वो बना गया, उनका जो मकबरा है वो बना 1325 में। उनके जो बेटे हैं मोहम्मद बिन तुगलक, उन्होंने ही इसको बनवाया था। इसका जो डोम है वो व्हाइट मार्बल का बना हुआ है और बहुत ही सुंदर तरीके से इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है, ठीक है। अब बात आती है फिरोज शाह तुगलक के मकबरे की। फिरोज शाह तुगलक जो है ये भी आर्किटेक्चर में इसका काफी ध्यान था, और इसने अपना मकबरा वहीं पे इसका मकबरा बना जहां इसने शहर बसाया था फिरोजाबाद। फिरोज फिरोजाबाद शहर बसाया, और वहाँ जो हौजखास वाला दिल्ली का नया दिल्ली में जो इलाका है वही था फिरोज शाह कोटला भी शहर बसाया, जहाँ एक मैदान भी था फिरोज शाह कोटला, जिसको आज अरुण जेटली के मैदान के नाम से जानते हैं, जो क्रिकेट का दिल्ली में एक ही ग्राउंड है फेमस। तो ये बना फिरोज शाह का टोम्ब, ये है हौज खास में, ठीक है। अब जो तुगलक वंश है, यहाँ तक का जो एक आर्किटेक्चर का जो सिस्टम था वो थोड़ा अलग था, और आने वाली जो डायनेस्टी है सैयद और लोधी डायनेस्टी, इनका जो सिस्टम है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, इनका अलग तरीके था, इनका अफगानी पद्धति का हुआ करता था, ठीक है। तो सैयद डायनेस्टी शुरू होती है, आपको पता है तैमूर का आक्रमण होता है और उसके बाद सैयद डायनेस्टी होती है, और इनका एक ही फेमस टॉम्ब है वो है मुबारक सैयद का ये टॉम्ब है। ये आपको पता है इसमें ऑक्टागन प्रोसेस में बना हुआ है, उसके ऊपर आठ अलग अलग टॉम्ब बने हुए हैं छोटे छोटे, और ये इस तरीका है दिल्ली में ही है ये भी, ठीक है। तो ये है इनका सैयद डायनेस्टी का। उसके बाद है Lodi Garden, इंपॉर्टेंट है Lodi Garden है, इसके अंदर चार मकबरे हैं, मोहम्मद शाह का, सिकंदर शाह का, शीश महल भी इसमें है और बारह गुंबद भी इसमें है। ये चार इसमें इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं और ये है हमारा Lodi Garden जो कि दिल्ली में है। तो सबसे पहले बना था 1414 में मोहम्मद शाह का मकबरा, ये सबसे पहले बना था इस गार्डन में। उसके बाद सिकंदर शाह लोदी का मकबरा बना, उसके बाद ये शीश गुंबद बना और बारह गुंबद बना, ठीक है। ये लोदी डायनेस्टी के ही आर्किटेक्चर का एक नुमाइंदा है। उसके बाद है मोती मौत की मस्जिद, ये भी इसी में है। तो मौत की मस्जिद है, ये किसने बनवाई थी? ये सिकंदर लोदी के एक प्राइम मिनिस्टर थे वजीर मियाँ भोइया, इन्होंने बनवाई थी दिल्ली में ही मौत की मस्जिद। तो ये किसी रूलर ने नहीं, उसके किसने बनाई है, उसके वजीर ने बनवाई है, उसके प्राइम मिनिस्टर ने बनवाई है। और ये सबसे खूबसूरत मस्जिदों में से एक है भारत में, जिसका जो गुंबद और डोम जो सिस्टम है वो बहुत ही ढंग से बना के, एक बहुत ही ढंग से बनाया गया है। ये इसकी फोटो है। तो काफ़ी पुरानी ये मौत की मस्जिद जो है पुरानी स्ट्रक्चर है। ये चीज़ तो थी आर्किटेक्चर में। उसके बाद आती है दिल्ली सल्तनत का जो लिटरेचर में जो योगदान है कि कौन-कौन से लिटरेरी वर्क लिखे गए जिनसे हमें इनकी जानकारी मिलती है कि क्या-क्या चीज़ें हुई, किस तरीके का एडमिनिस्ट्रेशन था, किस तरीके के राजा थे, किस तरीके क्या-क्या युद्ध हुए, वो सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं। ज़्यादातर चीज़ें हम बरनी का जो इतिहास है उसमें देखते हैं, बरनी ने लिखा, अलबरूनी ने लिखा, इनका जो इतिहास है उसको ज़्यादा अच्छे से माना जाता है। साथ ही इब्न बतूता का माना जाता है। साथ ही जो साहित्य में जो भूमिका है, जो पोएट्री है, जो म्यूजिक है, उसमें Amir khusro की योगदान सबसे ऊपर माना जाता है इस युग में। तो अलबरूनी ने तीन किताबें इंपॉर्टेंट लिखी, तारीख हिंद, तहरीक हिंद, ख्वानम ए मसूदी, जोहर फी जहारीन। ये देखो मेरे प्रोनाउंसिएशन अगर गड़बड़ हो जाए तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा क्योंकि ये शब्द हैं, ये थोड़े मुश्किल हैं बोलने में। फिर है मिनाजुल सिराज ने लिखी थी तबकत ए नासरी, ठीक है। फिर Amir khusro जो है ये बहुत ही फेमस पोएट थे, इनके बारे में मैं इनकी बायोग्राफी मैं बनाऊंगा, बिल्कुल पंद्रह मिनट लगभग एक इस पे वीडियो बन सकता है। Amir khusro एक लेजेंड थे जिन्होंने बहुत बड़े अच्छे म्यूजिशियन थे, उर्दू में बहुत सारी कवालियाँ लिखी और बहुत सारी इंपॉर्टेंट किताबें लिखी, जिनमें आपको लैला मजनू आपने सुना होगा, शीरीं फरहाद आपने सुना होगा, तुगलक नामा भी इन्होंने लिखा, खजान उल फतूह इन्होंने लिखा, किरण उल साइद इन्होंने लिखा और बहुत सारी उर्दू की इन्होंने क्या बोलते हैं किताबें लिखी और बहुत सारी पोएट्री लिखी। और इनको तूतियाए हिंद कहा जाता है। तूतियाए हिंद यानी जो तोता है, हिंदुस्तान का तोतिया बोला जाता था, तूतियाए हिंद।
किनको बोला जाता है तूतिया हिंदी? ये बोला जाता है Amir khusro को, ठीक है। कबाली का फादर भी इनको बोला जाता है, ठीक है। फिर है जिया उल बर्नी, जिया उल दीन बर्नी, इन्होंने जो किताबें लिखी फतवाए जहान जहानदारी और तारीख है फिरोज शाही। तो फिरोज शाह के समय पे इन्होंने लिखा और बर्नी ने तुगलक के बारे में भी काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं। जब हम तुगलक वंश को पढ़ रहे थे और ये जो वंश है इनकी लोधी वंश इनको पढ़ रहे थे तो बर्नी का जो इतिहास है हमने उसको अच्छे से पढ़ा है। फिरोज शाह ने खुद एक किताब लिखी, वो है फतवा ए फिरोज शाही, ठीक। फिरोजाबादी ने लिखा कमस। देखो अभी जो राइटर हैं ये खुद रूलर इनमें से बहुत कम हैं जिन्होंने कुछ किताबें लिखी हैं, लेकिन आगे चल के जब हम मुगल वंश पढ़ेंगे तो वो खुद भी राइटर हैं, उनमें से कुछ कवि रहे हैं, उन्होंने काफ़ी सारी इतिहास में उन्होंने काम किया है। हसन निजामी, इन्होंने लिखी है ताज उल माथिर, ठीक है। अबू बकर ने लिखी छाछ नमाज, फखरुद्दीन ने लिखी तारीख है मुबारक शाही, और इब्न बतूता जो कि एक फॉरेनर था, मोरक्को से आया था, ये मोरक्को का निवासी था, पहला मुस्लिम जो ट्रेवलर था भारत में आने वाला वो था इब्न बतूता, और ये तुगलक के समय में आया और तुगलक वंश के समय की इसमें काफ़ी सारी डिटेलिंग आपको मिलती है। किताब उल रेहला, ये कई बार पूछा जाता है इब्न बतूता कहाँ का था, तो ये था मोरक्को का निवासी था, मुस्लिम था पहला। उसके अलावा किताब ए रेहला, इसने कौन सी किताब लिखी और किसके समय पे लिखी, तो ये था तुगलक के समय पे। और तुगलक ने इसको 12 साल तक काजी की उपाधि भी दी थी, ये जब भारत में आया था, और इसको ही चाइना में अपना दूत बना के भी भेजा था। तो ये था हमारा पूरा जो सल्तनत पीरियड है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हमने किया, इसके बाद हमें पढ़ना है मुगल वंश और ये जो हमारा क्या बोलते हैं, सॉरी, पानीपत की लड़ाई और मुगल वंश के जो सारे शासकों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके लिए ऐसे ही वीडियोस मैं और लाता रहूं। Thank you so much, have a good day, see you in next lecture.